प्रेंड्स आज थोड़ा साम गार्डेन का अपडेड दे जाएं अपने और कुछ अर्वेस्टिंग ती यह से करे ले की देखिए इस तरीके से यह परेले फ़रे हुए हमारे और देखिए लाइन से देखिए देखिए जाईए कैसे कैसे लटके हुए अपर तो थोड़ा तो है अब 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 आद देखिए जाओ अब और यह तो सारे ही तोड़ा है अब रही प्यार होई जाएं अब होगे अब होगे अब होगे अब हो थीक है लंबाई तो सही सही हो रही है और यह वह भी तोड़ा वह त्यार जोकोने में अब और यह वी तोड़ी दपर तो फिर अकेला त्यार हो जाएगा तो आकित अभी च्यार दिन लगेंगे अब होगी नहीं है कि वह है कि वह है और यह लवकी तोड़ दो इस्टूल लेते आओ लाकर क्या वह लवकी फ्राव होगा है कितनी लंबी और सीधी होई यह लवकी कि अधिए लेक्षियर दोज के हमारे एक दो खीरे भी निकल जाते हैं और हमारा काम सलाद का चल जाता है यह तोड़ दो उधर उधर अंदर राज अंदर वह त्रहाशा अपड़ा होगी तोड़ दो कि आए कि अधर दो अधर दो है उसको लगारा उमार दिया है वो बढ़ नहीं रहा है तो यह रहना देते हैं यह तरह से खीरा हमारा एक दो एक नहीं खीरे मिल जाते हैं दो उधर प्याड़ है है फिर से मिल जाते और टमाटर के पाउदे देखिए कह तरह से हमारे कर रहे हैं जासा देखिए यहां देखिए चारों तरफ इधर देखिए यह तरह से हमारे हर पोधे फल अच्छे देते हैं अच्छी देखवाल आप लोग भी करेंगे वही तरह से आपका भी फलन होगा तो यह चोटा सा एक अप्टेट था और युकनी के दिखा दें थोड़ा सा और हमने हर्वेस्ट कर लिया था तो पॉजा टेंशन में आ गया था तो लगभग 15 दिन तक इसने जुकनी नहीं दी यहां तक फूली नहीं खिल रहे थे लेकिन अब यह फिर से भरना शुरू हो गय है और देखिए बीना खिले जो फ़ल बने हैं वह इस तरह से पतले पतले छोटे चोटी यह नहीं लेकिन फिर भी बढ़ रहे हैं थोड़े बहुत बढ़ जाएंगे कोई दिख्यात नहीं है कि अब खिल रहे हैं और इधर देखिए जो खिल करके हमारे पुराने युकनी के पौदे हैं तो इस देखिए फाल इस पर भी यह बीना खिले बढ़ रहा है और यह खिला था खिलेगा और इसका पुलिनेशन हो जाएगा वो तो फुल साइज में आएगा जो भी 607 गराब 800 गराम तक होता है उतना होगा और जो बीना खिले होगा वह तो मुस्किली है कि व अवार तो